नमस्कार नेपाली मित्रों, दोस्तों नेपाल को एक और बहुत बड़ी सफलता मिली है जो कि इतिहास में नहीं मिली थी। पिछले साल हमने कहा था कि नेपाल की श्री एयरलाइंस जो है वो मानसरोवर और कैलाश पर्वत तक अपने flight उड़ाने की कोशिश कर रही है, यानी नेपालगंज से अब डायरेक्ट आदमी नेपाली आकाश से ही मानसरोवर के भी दर्शन कर सकता है और कैलाश पर्वत के भी दर्शन कर सकता है। ये दोस्तों पहले संभव नहीं था क्योंकि बहुत ज्यादा हाइट है। ज्यादा हाइट के चलते इसमें नेपाल सफल नहीं हुआ, भारत भी सफल नहीं हुआ और चीन भी सफल नहीं हो रहा था। लेकिन अब श्री एयरलाइंस का सी आर जे सात सौ नौ एन विमान 44 यात्रियों को लेके उड़ान भरा और नेपाली आकाश से कैलाश पर्वत और मानसरोवर के दर्शन करवाए। नेपाली मीडिया द्वारा बताया जा रहा है कि ये एक नेपाल की ऐतिहासिक सफलता है। ध्यान रखें दोस्तों, ये नेपाल श्री एयरलाइंस और temple trip group of India दोनों के सहयोग से हुआ है। देखिए, जो भी देश kailash mansarovar में ज्यादा से ज्यादा यात्रियों को ले जाने में सफल होगा उसी देश की ज्यादा कमाई होगी, चाहे वो भारत हो, चाहे नेपाल हो, चाहे चाइना हो, क्योंकि तीन ही देश कैलाश पर्वत और मानसरोवर में आदमियों को ले जाने में सक्षम है। अब यहाँ पे एक बात ध्यान में रखनी होगी कि kailash mansarovar में जो यात्रा करते हैं वो भारत और नेपाल के लोग ही हैं, चाइना के लोग बहुत कम वहां जाते हैं क्योंकि उनका वो धार्मिक स्थल नहीं है। देखिए, नेपाली मीडिया कहती है, नेपाल की बड़ी मीडिया, कि चीन का कैलाश पर्वत, देखिए उन्नीस सौ बासठ को चीन ने कैलाश पर्वत पे कब्जा किया था। 1950 में चीन ने तिब्बत को कब्जा किया, उसके बाद उन्नीस सौ बासठ में चीन ने कैलाश पर्वत को कब्जा किया। और आपको ये भी ध्यान में रखना होगा कि 1950 तक नेपाल ही तिब्बत को सब कुछ पहुंचाता था, खाने पीने की आइटमें। और 1950 तक नेपाली रुपया और भारतीय रुपया दोनों तिब्बत में चलते थे। ये आप इतिहास में ढूंढ लीजिएगा। 1950 तक नेपाली रुपया और भारतीय रुपया दोनों तिब्बत में चलते थे, लेकिन जब चीन ने तिब्बत पे कब्जा किया तब नेपाली करेंसी भी वहां बैन हो गई और इंडियन करेंसी भी वहां बैन हो गई और नेपाल का एक प्रकार से व्यापार भी ठप हो गया। आपको अच्छे से पता होगा कि हिस्ट्री में जाएंगे तो नेपाल ही तिब्बत को खाने पीने की सप्लाई कई सौ सालों से करता आ रहा है, लेकिन जब चीन का कब्जा तिब्बत पे होता है तो नेपाल से सारा सामान तिब्बत जाना बंद कर देता है, उसमें बैन लगा देता है चाइना। kailash mansarovar यानी शिव की भूमि और नेपाल को भी शिव भूमि कहा जाता है। मेरे हिसाब से तो kailash mansarovar जो है, पर्वत जो है, वो नेपाल के हिस्से में आना चाहिए था।
क्योंकि वो हिंदुओं का तीर्थ स्थान है। अब आप खुद ही सोचिए, अगर चाइना का kailash mansarovar होता तो वो शिव भूमि बना कैसे? चीन तो कोई हिंदू धर्म का देश नहीं है और हजारों साल से हिंदू यात्री वहां जाते ही हैं। यानी साफ क्लियर हो गया कि kailash mansarovar पर चीन का अवैध कब्जा है। kailash mansarovar को या तो भारत का हिस्सा होना चाहिए था और ज्यादा से ज्यादा उसे नेपाल का हिस्सा होना चाहिए था, क्योंकि नेपाल भी शिव भूमि में ही आता है। और दोस्तों, तब मुझे बड़ा आश्चर्य होता है कि नेपाल के विश्लेषक कैसे कह देते हैं कि चीन का कैलाश पर्वत, चीन का कैलाश पर्वत नहीं है, चीन का अवैध कब्जा है कैलाश पर्वत के और मानसरोवर के ऊपर। वह हिंदुओं की भूमि है, अब चाहे वो भारत की हो चाहे नेपाल की हो, लेकिन kailash mansarovar चीन का बिल्कुल नहीं है। तिब्बत तो बौद्धों की भूमि है, उस भूमि पे तो नेपाल का अधिकार होना चाहिए था, नहीं हुआ। चीन का अधिकार कैसे हुआ उस पे? और आपको पता होगा कि तिब्बत नेपाल वार भी हो चुकी है, ल्हासा तक नेपाली सेना पहुंच गई थी, एक नाम को झील भी पड़ती है, वहां तक नेपाली सेना ने कब्जा कर लिया था। इसलिए हम ये मान सकते हैं कि अगर तिब्बत जाता तो उसे नेपाल के हिस्से में जाना चाहिए था kailash mansarovar, और नहीं जाता नेपाल के हिस्से में तो दूसरा ऑप्शन भारत था। चीन कोई ऑप्शन नहीं है, यानी तिब्बत पे kailash mansarovar पे चीन का अवैध कब्जा है। अब नेपाली लोगों के सामने ये बात बोलते हैं तो नेपाली लोग बोलते हैं हमें चीन के खिलाफ भड़का रहा है भारत का लोग। तो दोस्तों, हम आपको भड़का नहीं रहे हैं, हम आपको सच्चाई बता रहे हैं कि मानसरोवर और कैलाश पर्वत तो हिंदुओं की भूमि है, चीन कोई हिंदू देश तो नहीं ना है। चलिए जो भी है, लेकिन नेपाल को एक बड़ी सफलता मिली है कि अब नेपाली आकाश से ही कैलाश पर्वत और मानसरोवर के दर्शन लोग कर पाएंगे। धन्यवाद।